नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Shyam classes study में। साथियों, आज की इस वीडियो में यूपी पुलिस भर्ती परीक्षा 2024 का, जिसका री एग्जाम होने वाला है और री एग्जाम में आपके हिंदी के 38 प्रश्न पूछे जाएंगे। तो उन्हीं 38 प्रश्नों में से आपको 38 में 38 प्रश्न सही कराने के लिए मैं लगातार आपके साथ हिंदी के बेहतरीन से बेहतरीन प्रैक्टिस सेट करा रहा हूँ। अगर आपने इन प्रैक्टिस सेट को नहीं कर रहे हो तो प्रैक्टिस सेट कर लीजिएगा, क्योंकि मैंने पिछली बार भी अपने इन्हीं प्रैक्टिस सेटों से आपको सारे प्रश्न हैं वो एक एक करके दिखाए थे और मैं गारंटी देता हूँ कि इस बार भी आपके सभी प्रश्न हैं वो आपको पेपर में दिखाऊंगा। तो वीडियो को पूरा देखते रहिएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को आप एक बार लाइक कर देना। चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो चैनल को आप लोग जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इस प्रैक्टिस सेट को आप अपने सभी दोस्तों मित्रों के पास जरूर शेयर कर देना जो आपके साथ री एग्जाम में सिलेक्शन लेने के लिए दिन रात मेहनत कर रहे हैं। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। तो पहला प्रश्न है आपके सामने कि दिए गए विकल्पों में से कौन सा शब्द पुल्लिंग है? तो बताओ इनमें से कौन सा पुल्लिंग है? तो सरोवर। क्या सरोवर जो शब्द है ये एक पुल्लिंग शब्द है, यानी एक का राइट आंसर ऑप्शन संख्या सी इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है आपके सामने की प्रश्न संख्या है दो कि नाक का मोती अधर की कांति के कांति से बीच दाडिम का समझकर भ्रांति से देखकर सहसा हुआ सुख मौन है, सोचता है अन्य सुख यह कौन है। उपरोक्त पंक्ति में अलंकार पहचानिए। तो बताओ इन पंक्तियों में से कौन सा अलंकार है? तो यहाँ पर देखो आपको पहले से भ्रांति बोल दिया गया है, तो यहाँ पर भ्रांतिमान अलंकार हो जाएगा। ऑप्शन संख्या सी इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न संख्या तीन है आपके सामने कि रिक्त स्थान भरें। देशवासियों में परस्पर डॉट डॉट होना देश की उन्नति के लिए अनिवार्य शर्त है। तो बताओ इनमें से कौन सा विकल्प है जो इसका सही अर्थ देगा? तो देशवासियों में परस्पर सद्भाव होना देश की उन्नति के लिए अनिवार्य शर्त है। तीन का राइट आंसर ऑप्शन संख्या बी इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न संख्या चार है आपके सामने कि निम्न विकल्पों में वर्णित वाक्यों में से सही वाक्य का चयन करें। तो इनमें से आपको सही वाक्य बताना है, यानी शुद्ध वाक्य। चारों ऑप्शन है वो आपकी स्क्रीन पर शो हो रहे हैं। तो आशा करता हूँ आप लोगों ने इन ऑप्शनों को पढ़ लिया होगा और आपको इसका राइट आंसर पता भी चल चुका होगा कि उससे अनुत्तीर्ण होने की आशंका है, यानी ऑप्शन संख्या डी इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा।
प्रश्न संख्या पाँच है आपके सामने कि लड़का पुस्तक पढ़ता है, इस वाक्य में काल पहचान है। तो इस वाक्य में कौन सा काल हो जाएगा? तो आपको देख रहा है कि ये वर्तमान काल है और वर्तमान काल का कौन सा है? तो ये सामान्य वर्तमान काल है। पाँच का राइट आंसर ऑप्शन संख्या डी इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या छः आपके सामने कि गधा का पर्यायवाची शब्द इनमें से कौन सा नहीं है? तो इनमें से एक शब्द है जो गधा का पर्यायवाची नहीं होगा, तीन शब्द हैं वो गधा के पर्यायवाची हैं। तो रौप है, क्या रौप ये गधा का पर्यायवाची नहीं है। छह का राइट आंसर ऑप्शन संख्या ई इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न संख्या सात है आपके सामने कि यम शब्द के तीन समानार्थी दिए गए हैं, एक शब्द समानार्थी नहीं है, उस शब्द का चयन करें जो समानार्थी नहीं है। तो बताओ इनमें से कौन सा नहीं है समानार्थी। प्रश्न संख्या सात का राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इनमें से मान शौक, क्या मान शौक जो शब्द है ये समानार्थी नहीं है। सात का राइट आंसर ऑप्शन संख्या ई इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। बाकी के जो तीनों शब्द हैं ये यम के समानार्थी हैं। प्रश्न संख्या आठ है आपके सामने कि मोहे देखी करना, इस मुहावरे का अर्थ बताएँ। तो इस मुहावरे का क्या अर्थ हो जाएगा? तो मोहे देखी करना मतलब पक्षपात करना। आठ का राइट आंसर ऑप्शन संख्या सी इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न संख्या नौ है आपके सामने कि सही कहावत पहचानिए। तो इनमें से कौन सी कहावत है जो एकदम सही है वो आपको बताना है। प्रश्न संख्या नौ का राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो अंधों के आगे रोना अपना दीदा खोना, ये सही कहावत है। और नौ का राइट आंसर ऑप्शन संख्या ई इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। चलेगा अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या दस है कि आप डूबे जग डूबा, इस मुहावरे का अर्थ बताएँ। तो इस मुहावरे का क्या अर्थ हो जाएगा वो आपको बताना है। चारों ऑप्शन है वो आपकी स्क्रीन पर शो हो रहे हैं, तो बताइएगा। तो आप डूबे जग डूबा, इस मुहावरे का जो अर्थ होता है वो होता है जो स्वयं बुरा होता है दूसरों को भी बुरा समझता है। दस का राइट आंसर ऑप्शन संख्या बी इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न संख्या ग्यारह है आपके सामने के दिए गए विकल्पों में से आवाहन शब्द का विरुद्धार्थी शब्द कौन सा है? तो कौन सा हो जाएगा आवाहन का विलोम शब्द? तो आवाहन का विलोम शब्द होता है विसर्जन। क्या? विसर्जन। ग्यारह का राइट आंसर ऑप्शन संख्या सी इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा।
प्रश्न संख्या बारह है आपके सामने कि दिए गए विकल्पों में से सही का चयन कर रिक्त स्थान भरें। तो आपको इसमें रिक्त स्थान भरना है प्रश्न संख्या बारह में। चलिएगा, मैं आपको पहले इसके विकल्प भी शो कर दूँ तभी आप भर पाओगे। चलिएगा, तो एपीजे अब्दुल कलाम सादा जीवन डॉट डॉट में विश्वास रखते थे। कलाम साहब का जीवन हम सभी के लिए डॉट डॉट है। तो क्या होगा? तो आप जानते कि एपीजे अब्दुल कलाम सादा जीवन उच्च विचार में विश्वास रखते थे। कलाम साहब का जीवन हम सब के लिए प्रेरणादायक है। ऑप्शन संख्या सी इसमें इसका राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न संख्या तेरह है आपके सामने की मुख बाल रवि सम लाल होकर ज्वाला सा बाधित हुआ, उपरोक्त पंक्ति में कौन सा अलंकार है? तो बताओ प्रश्न संख्या तेरह का राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो मुख बाल सम, मुख बाल रवि सम लाल होकर ज्वाला सा बाधित हुआ, इसमें जो अलंकार है वो अलंकार है रूपक अलंकार। कौन सा है? रूपक अलंकार है। तेरह का आंसर ऑप्शन संख्या सी इसमें इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, प्रश्न संख्या चौदह है कि अधिकारी शब्द का बहुवचन निम्न में से कौन सा है? तो कौन सा हो जाएगा अधिकारी का बहुवचन? तो अधिकारी का जो बहुवचन होता है वो अधिकारी वर्ग होता है। चौदह का राइट आंसर ऑप्शन संख्या डी इसमें इसका राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न संख्या पंद्रह है आपके सामने कि निम्न वाक्य के किस भाग में त्रुटि है? तो बताओ इनमें से कौन से भाग त्रुटि यानी गलती है। प्रश्न संख्या पंद्रह का राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो मैं सारी रात भर जागता रहा, तो कौन से वाक्य में त्रुटि हो जाएगी? तो यहाँ पर भर, भर शब्द नहीं होना चाहिए था, मैं सारी रात जागता रहा, ये एकदम शुद्ध वाक्य बन जाता। तो त्रुटि है बी ऑप्शन में, बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न संख्या सोलह है आपके सामने कि दिए गए विकल्पों में से सही का चयन कर रिक्त स्थान भरें। कहते हैं कि उत्पादन में वृद्धि के फलस्वरूप वस्तुओं की कीमत में डॉट डॉट आती है, तो क्या आती है? तो आप जानते हैं वस्तुओं की कीमत में कमी आती है। जब ज़्यादा उत्पादन हो जाता है तो बाजार में कमी आ ही जाती है। सोलह का आंसर ऑप्शन संख्या ए इस वाक्य को सही अर्थ प्रदान करेगा। प्रश्न संख्या सत्रह है आपके सामने कि दिए गए विकल्पों में से अधिकृत शब्द का विरुद्धार्थी शब्द कौन सा है? तो कौन सा हो जाएगा अधिकृत का विरुद्धार्थी यानी विलोम शब्द, तो इसका हो जाएगा अनधिकृत। सत्रह का आंसर ऑप्शन संख्या सी इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न संख्या अठारह है आपके सामने कि प्राण शब्द का सामान्य बहुवचन दिए गए विकल्पों में से कौन सा है? तो कौन सा हो जाएगा? तो प्राण शब्द का जो बहुवचन होगा वो प्राण ही होगा, यानी अठारह का आंसर ऑप्शन संख्या डी इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा।
प्रश्न संख्या उन्नीस है आपके सामने कि वह श्रेष्ठ उपासक है, इस वाक्य में विशेष है। तो बताओ इनमें से कौन सा शब्द है जो विशेष है? तो उपासक, क्या उपासक जो शब्द है ये एक विशेष है। उन्नीस का आंसर ऑप्शन संख्या सी इस का राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न संख्या बीस है आपके सामने की विकल्प तो विकल्पों में वर्णित वाक्यों में से गलत वाक्य कौन सा है? तो इनमें से कौन सा वाक्य जो गलत है? प्रश्न संख्या बीस का राइट आंसर आपको बताना है। चारों विकल्प आपके स्क्रीन पर शो हो रहे हैं। तो इस विषय पर एक भी अच्छी पुस्तकें नहीं हैं, ये एक अशुद्ध वाक्य है यानी गलत है। तो ऑप्शन संख्या डी इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न संख्या इक्कीस है आपके सामने कि दिए गए विकल्पों में से लता शब्द का समानार्थी शब्द कौन सा है? तो कौन सा हो जाएगा लता का समानार्थी? तो लता का जो समानार्थी होगा वो हो जाएगा बल्लरी। क्या? बल्लरी। इक्कीस का आंसर ऑप्शन संख्या बी इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न संख्या बाईस है आपके सामने कि आषाढ़ का एक दिन नाटक की रचना किसने की है? तो इसके लेखक कौन है आषाढ़ के एक दिन नाटक के? तो इसके जो लेखक हैं वो हैं मोहन राकेश। कौन है? मोहन राकेश। बाईस का राइट आंसर ऑप्शन संख्या ए इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न संख्या तेईस है आपके सामने कि विधात्री शब्द का पुल्लिंग बताएँ। तो कौन सा हो जाएगा इनमें से विधात्री का? तो विधात्री का जो पुल्लिंग होगा वो हो जाएगा विधाता। क्या? विधाता। तेईस का राइट आंसर ऑप्शन संख्या सी इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न संख्या चौबीस है आपके सामने कि विमाता बन गई आंधी भयावह, हुआ चंचल ना फिर भी श्याम धन, इस पंक्ति में प्रयुक्त अलंकार पहचान है। तो बताओ इनमें से कौन सा अलंकार हो जाएगा? तो विमाता बन गई आंधी भयावह, हुआ चंचल ना फिर भी श्याम धन, इस पंक्ति में अलंकार हो जाएगा श्लेष अलंकार। कौन सा? श्लेष अलंकार, जो कि ऑप्शन संख्या ए ई इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। चलिएगा अगला प्रश्न है अब आपके सामने, ये है प्रश्न संख्या पच्चीस की। डॉट डॉट ना देखें और दूसरे की फूली डॉट डॉट उपयुक्त लोकोक्ति को पूरा करें के लिए सही विकल्प कौन सा है? तो इस लोकोक्ति को आपको पूरा करना है। प्रश्न संख्या पच्चीस का राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो अपना ढेडर ना देखें और दूसरों की फूली निहारें, ये लोकोक्ति पूरा हो जाएगा। यानी पच्चीस का जो ऑप्शन संख्या सी इस लोकोक्ति को पूरा करता है। ऑप्शन संख्या सी इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा।
प्रश्न संख्या छब्बीस है आपके सामने कि सन 1990 में साहित्य अकादमी पुरस्कार प्राप्त शिव प्रसाद सिंह की रचना नीला चांद किस विधा की कृति है? तो ये कैसी रचना है नीला चांद, ये आपको बताना है। तो जो नीला चांद है और इसे साहित्य अकादमी पुरस्कार 1990 में मिला है, तो ये एक उपन्यास है। 26 का राइट आंसर ऑप्शन संख्या बी इस का राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न संख्या 27 है आपके सामने कि सुंदर शब्द के तीन समानार्थी शब्द दिए गए हैं, एक शब्द समानार्थी नहीं है, उस शब्द का चयन करें जो समानार्थी नहीं है। तो बताओ इनमें से कौन सा शब्द है जो समानार्थी नहीं है। सत्ताईस का राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो अर्क। क्या अर्क जो शब्द है ये एक समानार्थी नहीं है। सत्ताईस का ऑप्शन संख्या सी इस का राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न संख्या अट्ठाईस है आपके सामने कि नई कविता का आत्मसंघर्ष के रचयिता कौन है? तो कौन है इसके रचयिता? तो आत्मसंघर्ष जो कविता है इसके जो रचयिता है वो है मुक्तिबोध। कौन है? मुक्तिबोध है। अट्ठाईस का राइट आंसर ऑप्शन संख्या डी इस का राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न संख्या उनतीस है आपके सामने कि उन्हें संस्कृत और अंग्रेजी ग्रंथों के कई डॉट डॉट याद हैं, तो क्या याद होते हैं ये आपको बताना। उनतीस का राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो उन्हें संस्कृत और अंग्रेजी की कई अंग्रेजी ग्रंथों के कई उद्धरण याद हैं। क्या उद्धरण? उनतीस का राइट आंसर ऑप्शन संख्या सी इस का राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पर यहाँ कई बहुत से लोग हैं ना जो उदाहरण बोलेंगे तो उदाहरण नहीं आएगा, ठीक है, उद्धरण ही बोलते हैं उन्हें। प्रश्न संख्या तीस है आपके सामने कि सन 1955 में साहित्य अकादमी पुरस्कार प्राप्त हेम तरंगिणी किसकी रचना है? तो बताओ इसको किसने लिखा है हेम तरंगिणी को? तो आप जानते कि ये फेमस रचना है माखनलाल चतुर्वेदी की। तीस का राइट आंसर ऑप्शन संख्या ए इस का राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न संख्या इकतीस है आपके सामने कि साहित्य लहरी किस कवि की रचना है? तो कौन से कवि की ये रचना है साहित्य लहरी? इकतीस का राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो सूरदास। क्या सूरदास ये साहित्य लहरी इनकी रचना है। इकतीस का राइट आंसर ऑप्शन संख्या डी इस का राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न संख्या बत्तीस है आपके सामने कि लड़के का तिर्यक बहुवचन दिए गए विकल्पों में से कौन सा है? तो बताओ कौन सा हो जाएगा? तो लड़के का जो तिर्यक बहुवचन हो जाएगा वो लड़कों ने हो जाएगा, यानी बत्तीस का आंसर ऑप्शन संख्या बी इस का राइट आंसर हो जाएगा।
चलिएगा प्रश्न संख्या तैंतीस है आपके सामने कि कुछ लोग बेहोश हो गए, इस पंक्ति में कौन सा विशेषण प्रयुक्त हुआ है? तो बताओ इसमें कौन सा विशेषण है? तो कुछ संख्या तो मालूम नहीं है, तो कुछ ये अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण हो जाएगा। तैंतीस का राइट आंसर ऑप्शन संख्या बी इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। चलिएगा अगला प्रश्न है आपके सामने, प्रश्न संख्या अड़तीस है, इसमें रिक्त स्थान की पूर्ति करना है कि राजेश की बातों से डॉट डॉट होकर संदीप ने उसे मारने के लिए तलवार खींच ली। तो यहाँ पर कौन सा शब्द है जो इसका सही अर्थ बताएगा? अड़तीस का राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो राजेश की बातों से उत्तेजित होकर संदीप ने उसे मारने के लिए तलवार खींच ली। ऑप्शन संख्या डी इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न संख्या उनतालीस है कि निम्न वाक्य किस भाग में त्रुटि है? मध्यकालीन युग में कलाओं की बहुत उन्नति हुई। तो बताओ कौन से भाग में त्रुटि है? ऑप्शन है वो चारों आपके स्क्रीन पर है ना शो हो रहे हैं। तो मध्यकालीन यही इसका गलत है, ऑप्शन संख्या ए इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न संख्या चालीस है और ये लास्ट प्रश्न है आज के इस प्रैक्टिस सेट का। इसमें रिक्त स्थान बनना है कि मानसरोवर तक पहुंचना डॉट डॉट है, तो क्या हो जाएगा? तो आप जानते हैं कि मानसरोवर तक पहुंचना दुर्गम है और आप विकल्प के अनुसार समझ ही गए होंगे। प्रश्न संख्या चालीस का राइट आंसर ऑप्शन संख्या सी इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। साथियों अगर आपको ये प्रैक्टिस सेट पसंद आया हो तो वीडियो को आप एक लाइक कर देना, चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो चैनल को आप लोग जरूर सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।